हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi 12 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की ऑटो ब्राइटनेस की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके फ़ोन की ब्राइटनेस जो है ऑटोमेटिक कम हो जाती है या फिर ज़्यादा हो जाती है, ठीक है, तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करेंगे। देखिए, इसके लिए आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है डिस्प्ले का, इसे टैप करना है, ठीक है। अब इसके अंदर आपको नीचे ब्राइटनेस लेवल का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस पेज में ना automatic brightness के ठीक सामने अगर ये बटन आपका चालू है तो इसे बंद करके रखना है, ठीक है। तो आपकी ये प्रॉब्लम जो है ना इससे सॉल्व हो जाती है अगर आप ये बटन, ये सेटिंग अगर बंद करके रखेंगे तो, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना है क्या, आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिक्योरिटी अपडेट आपको लिखना है। आपको नीचे सिक्योरिटी अपडेट का ये ऑप्शन आता है, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको इस सेटिंग में लाएगा। सिक्योरिटी अपडेट का ये ऑप्शन टैप करेंगे तो आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट करना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना क्या है, आपके फोन में ना ये फाइल का ऐप होता है, गूगल फाइल का ऐप, इसे ओपन करना है। आपको इस पेज में ये ऐप्स का ये, ये वाला ऑप्शन टैप कर लेना है। तो आपको सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन इस पेज में टैप करना है। आपको इस वाले पेज में नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम, इसके ठीक सामने थ्री डॉट का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस पेज में ऐप इन्फो पे टैप करना है तो आपका एंड्रॉइड सिस्टम का ऐप इन्फो का पेज आएगा। इसे स्टोरेज पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे क्लियर कैच पे टैप करना है तो ये पेज आएगा, इसे ओके कर देना है। तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला काम आपको करना है क्या है, आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को ना रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है, ठीक है। फोन को रीसेट करने के लिए आप फोन का ना सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ना फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपको इस वाले पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की ब्राइट auto brightness की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने हैं, इससे आपके फोन की auto brightness की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।